पिछले छः महीने के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी के लिए मैं पिछले छः महीने के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, ये छोटी सी वीडियो रहने वाली है, लेकिन exam के लिए सभी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए हम शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण, जिसे कि हम शॉर्ट में बोलते हैं ट्राई, के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, अनिल कुमार लाहोटी। अनिल कुमार लाहोटी बने हैं ट्राई के नए अध्यक्ष। फ्रेंड्स, ये है फोटो अनिल कुमार लाहोटी जी की। डिटेल में अगर हम बात करें ट्राई की, ट्राई का फुल फॉर्म इंग्लिश में होता है telecom regulatory authority of India. इसकी स्थापना हुई थी बीस फरवरी उन्नीस सौ संतानवे को। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अध्यक्ष है अनिल कुमार लाहोटी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, संस्कृति मंत्रालय। संस्कृति मंत्रालय को फ्रेंड्स पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है। डिटेल में अगर हम समझें, संस्कृति मंत्रालय की झांकी भारत लोकतंत्र की जननी थीम पर आधारित थी। ये थीम भी आपको ध्यान रखना है, ये थीम किसकी है? संस्कृति मंत्रालय की झांकी की। वहीं अगर हम बात करें राज्यों में सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार किस राज्य को मिला? ओडिशा राज्य को। ये क्वेश्चन भी आपसे exam में पूछा जा सकता है। बताओ कि जो छब्बीस जनवरी को जो गणतंत्र दिवस की परेड हुई है उसमें राज्यों में सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार किसे मिला? आप बोलोगे ओडिशा राज्य को। ओडिशा राज्य की झांकी की थीम थी विकसित भारत में महिला सशक्तिकरण, ये भी आपको ध्यान रखना है। और वहीं अगर हम बात करें गणतंत्र दिवस दो हज़ार चौबीस में मुख्य अतिथि कौन थे? फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रोन। और वहीं अगर हम बात करें गणतंत्र दिवस दो हज़ार चौबीस की थीम क्या थी? विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मातृका। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस विश्वविद्यालय में उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक बनाया जा रहा है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी कि बीएचयू। बीएचयू में उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक बनाया जा रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें डीएनए की, डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। उद्देश्य क्या है? विभिन्न जातियों जनजातियों के करीब पचास हजार नमूने एकत्र करना। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी कि बीएचयू के जंतु विज्ञान विभाग के ज्ञानेश्वर लैब में तीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को ऑटोमेटिक डीएनए एक्सट्रैक्टर मशीन लगाई गई है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ सोलह में हुई है। कहाँ पर है ये? वाराणसी, उत्तर प्रदेश में।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, 2024 में कितने लोगों को देश के सर्वोच्च सम्मान जिसका नाम है भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए 5। याद रखना है 2024 में कुल मिला के 5 लोगों को मिलेगा हमारे देश का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न। डिटेल में अगर हम समझें, 5 व्यक्तियों के नाम आपको बता देता हूँ। पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, इनको मिलेगा मरणोपरांत। पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव, इनको भी मिलेगा मरणोपरांत। वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन, जिन्हें कि भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है, इनको भी मिलेगा मरणोपरांत। वहीं अगर हम बात करें बिहार राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर जी, इनको भी मिलेगा मरणोपरांत। और इसी के साथ लाल कृष्ण आडवाणी जी, जो कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता रहे हैं, इनको मिलेगा भारत रत्न सम्मान 2024 में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, विश्व बैंक द्वारा जारी लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत की क्या रैंक है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए 38वीं। याद रखना है विश्व बैंक द्वारा जारी लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक है 38वीं। डिटेल में अगर हम समझें, जारीकर्ता कौन है? विश्व बैंक। टॉप दो देश देख लेते हैं, सिंगापुर को पहला स्थान मिला है, फिनलैंड को नंबर 2 मिला है। और भारत जो है एक सौ उनतालीस देशों की सूची में 38वें स्थान पर रहा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और 2018 में जब आखिरी बार जारी हुआ था उस टाइम भारत को रैंक मिली थी 44। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए संगीतकार प्यारे लाल शर्मा। संगीतकार प्यारे लाल शर्मा को लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। किसके द्वारा प्रदान किया गया है? Lakshmi Narayan global music festival में एल सुब्रमण्यम और कविता कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम द्वारा प्रदान किया गया है। प्यारेलाल शर्मा को मशहूर गीत माय नेम इज़ लखन के संगीतकार के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व दलहन दिवस 2024 कब मनाया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए 10 फरवरी को फ्रेंड्स मनाया जाता है विश्व दलहन दिवस। देखो कोई भी दिवस वाला क्वेश्चन आए ना, उसकी थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और थीम आपको ना इंग्लिश में पता होनी चाहिए। तो थीम है pulses nourishing soils and people. Hindi में भी देख लेते हैं, वो है दालें, पौष्टिक मिट्टी और लोग। उद्देश्य क्या है? स्थायी खाद्य उत्पादन के भाग के रूप में दालों के पोषण और पर्यावरणीय लाभों के बारे में जागरूकता फैलाना। अगला क्वेश्चन, विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 में किन देशों को सम्मानित अतिथि के रूप में नामित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, भारत, तुर्की और कतर, ये तीन देश हैं अतिथि देश विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 में। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये जो विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 है, इसका आयोजन कहाँ पर हुआ है? दुबई में। ठीक है, दुबई किस देश में है? संयुक्त अरब अमीरात में। और इस शिखर सम्मेलन का विषय क्या है? Shaping the governments of the future.
अगला क्वेश्चन है, कन्या के जन्म पर एक लाख का बचत बॉन्ड देने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार द्वारा लाडो प्रोत्साहन योजना की घोषणा की गई है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए राजस्थान। याद रखना है, कन्या के जन्म पर एक लाख का बचत बॉन्ड देने के उद्देश्य से लाडो प्रोत्साहन योजना को शुरू किया है राजस्थान ने। राजस्थान सरकार का लेखानुदान यानी कि बजट फरवरी 2024 में पेश किया गया और इसी में राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए दो बड़ी योजना की घोषणा की है। एक योजना है लाडो प्रोत्साहन योजना, दूसरा है लखपति दीदी योजना। लाडो प्रोत्साहन योजना के बारे में जान लेते हैं। इस योजना के तहत उन कन्याओं को एक लाख रुपए के सेविंग बॉन्ड देने की घोषणा की गई है जिसका परिवार गरीब है। और वहीं अगर हम बात करें लखपति दीदी योजना की, इस योजना के तहत पाँच लाख महिलाओं को कौशल प्रदान किया जाएगा। इस कौशल से महिलाएं प्रतिवर्ष एक लाख रुपए कमा पाएंगी। अगला क्वेश्चन, WHO के ग्लोबल कैंसर बर्डन रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में किस कैंसर के सर्वाधिक मामले दर्ज हुए हैं? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, फेफड़े का कैंसर यानी कि लंग्स कैंसर। और आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, ये विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है चार फरवरी को और ये जो रिपोर्ट है इसके जारी करता है विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि WHO। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि फेफड़े का कैंसर विश्व में सर्वाधिक सामान्य है, जिसके 2.5 मिलियन नए मामले सामने आए हैं, जो कुल नए मामलों का 12.4 प्रतिशत है। वहीं अगर मैं आपको बताऊं कि महिलाओं में होने वाला स्तन कैंसर दूसरे स्थान पर है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, टाटा डिजिटल के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option D, Naveen Tahiliani Tata digital के नए एमडी और सीईओ बने हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2024 का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, वेई ई। कहाँ के हैं? चीन के। चीन देश के वेई ई ने टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2024 का खिताब अपने नाम कर लिया है। अगला क्वेश्चन, सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ ने किस अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बाड़ लगाने की परियोजना प्रारंभ की है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, भारत म्यांमार सीमा पर। डिटेल में अगर हम इसको समझें, उद्देश्य क्या है? मुक्त आवाजाही रोकने के लिए, ठीक है। और बात यहाँ म्यांमार की हुई है तो राजधानी क्या है? नैपीडा, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। म्यांमार का पुराना नाम था बर्मा, मुद्रा क्या है इसकी? कयात, और इसके प्रधानमंत्री और सेनाध्यक्ष हैं मिन आंग हाइंग। अगला क्वेश्चन, भुवनेश्वर में बारामुंडा अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल का नाम किनके नाम पर रखा जाएगा? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A, B R Ambedkar, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, इजराइल के वैज्ञानिकों ने साइप्रस के पास जल के नीचे की एक घाटी का पता लगाया है, इसे क्या नाम दिया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, एरास्टोथोनिस नाम दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। साइप्रस की बात हुई है फ्रेंड्स, यहाँ पे साइप्रस जो है यूरोप महाद्वीप में है, राजधानी यूरो है, राजधानी है इसकी निकोसिया, राष्ट्रपति हैं निकोस क्रिस्टोडोलाइडस।
अगला क्वेश्चन, कौन सा देश भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023 यानी कि करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2023 की सूची में शीर्ष पर है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी डेनमार्क। याद रखना है, डेनमार्क जो है भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023 में पहले स्थान पर रहा है। शीर्ष तीन देश देख लेते हैं, नंबर वन पे डेनमार्क, नंबर टू पे फिनलैंड, नंबर तीन पे है न्यूजीलैंड। जारी करता है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। देखो फ्रेंड्स, कोई भी सूचकांक वाला क्वेश्चन होना, उसमें भारत की रैंक क्या है, पहले स्थान पे कौन सा देश है और उस रिपोर्ट को यानी कि उस इंडेक्स को जारी किसने किया, ये सब आपको ध्यान रखना है। नंबर एक पे कौन है, डेनमार्क, ये तो मैं आपको बता चुका हूँ, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसी के साथ भारत की रैंक कितनी है, तिरानवे, ठीक है, भारत तिरानवे नंबर पे रहा है और जो पिछली बार जब जारी हुआ था 2022 में तो भारत पचासीवें स्थान पर था। आखिरी स्थान मिला है सोमालिया को। अगला क्वेश्चन, भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो किस लॉन्च व्हीकल से इनसैट थ्री डी एस उपग्रह को लॉन्च करेगा? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A G S L V F fourteen. G S L V का फुल फॉर्म क्या होता है? Geosynchronous satellite launch vehicle. G S L V F fourteen से भारत की स्पेस एजेंसी जो इसरो है ये इनसैट थ्री डी एस उपग्रह को लॉन्च करेगा। इनसैट थ्री डी एस जो है इसका फुल फॉर्म है इंडियन नेशनल सैटेलाइट सिस्टम। उद्देश्य क्या है? मौसम पूर्वानुमान और आपदा प्रबंधन में सुधार करना। बात फ्रेंड्स यहाँ पे इसरो की हुई है, ठीक है, इसरो के बारे में बता देता हूँ। भारत की स्पेस एजेंसी है, मैं आपको बता चुका हूँ। इसकी स्थापना एग्जाम में कई बार पूछी गई है। 15 अगस्त 1969 को हुई थी। मुख्यालय बेंगलुरु में है। अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ। संस्थापक कौन है? विक्रम साराभाई। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2023 में दुनिया की सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार निर्माता कंपनी कौन सी बनी है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, जापान की टोयोटा। जापान की जो टोयोटा है फ्रेंड्स, ये सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार निर्माता कंपनी बनी है। टोयोटा लगातार चौथे साल दुनिया की नंबर एक कार निर्माता कंपनी बनी है। दूसरा स्थान मिला है वॉक्सवैगन जो कि है जर्मनी की। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में पहली हिम तेंदुआ गणना के अनुसार किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हिम तेंदुओं की आबादी सबसे अधिक है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए लद्दाख। लद्दाख में सबसे ज़्यादा हिम तेंदुए हैं, कितने? 477। अगला क्वेश्चन, काहिरा में आयोजित आईएसएसएफ विश्व कप 2024 में पुरुषों की एयर राइफल स्पर्धा में किस भारतीय ओलंपियन ने स्वर्ण पदक जीता है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए दिव्यांश सिंह पंवार। दिव्यांश सिंह पंवार जो है इन्होंने आईएसएसएफ विश्व कप 2024 में पुरुषों की एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है, यानी कि गोल्ड जीता है।
फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगती है। और फ्रेंड्स, आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपको डेली करंट अफेयर्स का क्विज लगाना है, मॉक टेस्ट लगाना है, उसके लिए आप मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लें। हमारा Ravi Study IQ GK नाम से है, प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। नेक्स्ट है, किस कंपनी ने दुनिया की पहली मेथनॉल सक्षम कंटेनर जहाज को लॉन्च किया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी मार्सक। मार्सक ने दुनिया के पहले मेथनॉल सक्षम कंटेनर जहाज की पहली यात्रा उल्सान दक्षिण कोरिया से कोपेनहेगन डेनमार्क तक की है। कुल यात्रा की दूरी थी 21,500 किलोमीटर। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, मलेशिया के सत्तरवें राजा कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A Sultan Ibrahim. Friends, ये आप फोटो में देख रहे हो सुल्तान इब्राहिम, ये मलेशिया के सत्रहवें नंबर के राजा बने हैं। मलेशिया की राजधानी काफ़ी बार एग्जाम में पूछी गई है, कुआलालंपुर है। मुद्रा है रिंगित, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री हैं अनवर इब्राहिम। अगला क्वेश्चन, एक समंदर मेरे अंदर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए संजीव कुमार जोशी। संजीव कुमार जोशी एक समंदर मेरे अंदर नामक पुस्तक के लेखक हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल और सीडीएस जनरल अनिल चौहान ने ब्रह्मोस एरोस्पेस के डिप्टी सीईओ संजीव कुमार जोशी द्वारा लिखित पुस्तक एक समंदर मेरे अंदर को लॉन्च करा है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अजाली अजाली असोमनी किस देश के चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं? इस क्वेश्चन को भी आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए कोमोरोस। कोमोरोस देश के चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं अजाली असोमनी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फोटो अभी आप इनकी देख सकते हो। कोमोरोस देश की बात कर लेते हैं, अफ्रीका महाद्वीप में है। राजधानी है कोमोरियन फ्रैंक, राजधानी मोरो राजधानी मोरोनी। अगला क्वेश्चन, भारत के किस एथलीट को स्विट्जरलैंड के जंग फ्राउजोक में मशहूर आइस पैलेस में पटिका लगाकर सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी नीरज चोपड़ा। आप सभी को पता है हरियाणा राज्य के हैं नीरज चोपड़ा, भाला फेंक खेल से इनका संबंध है। अगला क्वेश्चन, किस फाउंडेशन ने उत्तर प्रदेश के नोएडा एयरपोर्ट के पास आदि योगी शिव की 242 फीट ऊंची प्रतिमा बनाने की घोषणा करी है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ईशा फाउंडेशन। दुनिया की सबसे ऊंची जो शिव की प्रतिमा है वो है विश्वास स्वरूपम, ठीक है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 369 फीट, राजस्थान के राजसमंद जिले के नाथद्वारा में स्थित है ये। अगला क्वेश्चन, रतन टाटा ट्रस्ट ने किस राज्य के महालक्ष्मी क्षेत्र में भारत के पहले एडवांस लघु पशु अस्पताल के लॉन्च की घोषणा की है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए दक्षिण मुंबई, ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, एलआईसी म्यूचुअल फंड के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ कौन बने हैं? एमडी एंड सीईओ की बात हो रही है, तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए रवि कुमार झा जो है एलआईसी म्यूचुअल फंड के नए एमडी एंड सीईओ बन गए हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश सरकार ने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए मुफ्त बस यात्रा की घोषणा करी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन, फरवरी 2024 में किस देश के राष्ट्रपति हैज गिबोंग गिगोम्ब का कैंसर की वजह से बयासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए नामीबिया। नामीबिया देश के राष्ट्रपति थे हैज गिंगबोंग गिंगोम्ब, जिनका कैंसर की वजह से बयासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। नामीबिया की बात हुई है, अफ्रीका महाद्वीप में है, राजधानी विंडहोक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मुद्रा नामीबियाई डॉलर, प्रधानमंत्री हैं सारा कोंगोंगुलवा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में पहली बार किस राज्य में उत्तरी अमेरिकी पक्षी लाफिंग गुल देखा गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा केरल के कासरगोड में। लाफिंग गुल की बात कर लेते हैं, इसकी हंसी जैसी आवाज़ के संदर्भ में इसे लाफिंग गुल नाम दिया गया है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें वैज्ञानिक नाम क्या है, ल्यूकोफियस एट्रिकला इसका वैज्ञानिक नाम है। और आईयूसीएन रेड लिस्ट देख लेते हैं, कम चिंताग्रस्त घोषित है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन, उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार महिला नामांकन में शीर्ष पर कौन सा राज्य है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी केरल। जारी करता है शिक्षा मंत्रालय, ठीक है। अगर हम बात करें शीर्ष राज्य कुल नामांकन में कौन सा है, पहले नंबर पे उत्तर प्रदेश, नंबर टू पे है महाराष्ट्र। और अगर हम बात करें शीर्ष राज्य महिला नामांकन में कौन है, पहला स्थान केरल को मिला है, दूसरा स्थान तेलंगाना को मिला है। क्वेश्चन आपसे ना दोनों तरीके से पूछा जा सकता है, जैसे मैंने आपके सामने क्वेश्चन फ्रेम किया था, यहाँ पे मैंने महिला नामांकन में पहला पूछा तो कौन था, केरल था, ठीक है। और अगर पूछा जाए कुल नामांकन में, ठीक है, जिसमें कि पुरुष और महिला दोनों आ जाते हैं, तब उत्तर प्रदेश को पहला स्थान मिलेगा, ठीक है, महिला में केरल को। फ्रेंड्स एक एक क्वेश्चन जो आपके सामने मैं लेकर आया हूँ ना, सारे क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड हैं। और आपको ना लास्ट में बताऊंगा कि आप जो Ravi Sir की जो आपकी eBOOK है करंट अफेयर्स की 2023 की वार्षिकी और 2024 की करंट अफेयर्स जीके की eBOOK, ऑल सब्जेक्ट की eBOOK जो है फ्रेंड्स आप मेरी कैसे बाय कर सकते हो, ठीक है। वेबसाइट तो आपके सामने स्क्रीन पर आ ही रहा है, यहाँ पर जाके पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो के लास्ट में दूंगा, ठीक है। पहले सिर्फ हम पढ़ाई पर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन, केरल के कन्नूर में चकलिया समुदाय द्वारा बोली जाने वाली किस भाषा को विलुप्त की श्रेणी में रखा गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए मधिका। आपको बताना चाहता हूँ केरल के कन्नूर में जो चकलिया समुदाय है इसके द्वारा बोली जाती है भाषा मधिका, जिसे कि विलुप्त की श्रेणी में रखा गया है। अगला क्वेश्चन, भारत के किस स्थान पर छिपकली की एक नई प्रजाति जिसका नाम क्या है अगस्त अगस्त्य गामा एज की खोज हुई है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए पश्चिमी घाट।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, समुद्री शैवाल की खेती को बढ़ावा देने पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए ये। राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, कच्छ गुजरात में। याद रखना है, कच्छ गुजरात में समुद्री शैवाल की खेती को बढ़ावा देने पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित हुआ है। शुभारंभ किसने किया है? केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री श्री पुरुषोत्तम रूपाला ने। उद्देश्य क्या है? रोजगार सृजन और समुद्री उत्पादन की विविधीकरण के विकल्प के रूप में समुद्री शैवाल की खेती को बढ़ावा देना। समुद्री शैवाल की खेती के लाभ और महत्व क्या है? कृषि, भोजन, फार्मास्यूटिकल्स, सौंदर्य प्रसाधन, जलीय कृषि और जैव ईंधन उत्पादन में योगदान। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, इसको आप डबल स्टार मार्क करना एग्जाम के लिए। किस क्रिकेटर ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे तेज ट्रिपल सेंचुरी लगाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, तन्मय अग्रवाल। कहाँ के हैं? तेलंगाना के हैं। इन्होंने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे तेज ट्रिपल सेंचुरी लगाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है। एक बॉल में इन्होंने 300 रन बनाए हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, नाइजर, माली और बुर्किना फासो ने जनवरी 2024 में किस समूह से अलग होने की घोषणा की है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ई सी ओ डब्ल्यू ए एस समुदाय से। ठीक है, तो अब ये जो ई सी ओ डब्ल्यू ए एस समूह है ना, इसका फुल फॉर्म है पश्चिम अफ्रीकी राष्ट्रों के आर्थिक समुदाय। डिटेल में आपको समझाता हूँ। ई सी ओ डब्ल्यू ए एस का फुल फॉर्म है पश्चिम अफ्रीकी राष्ट्रों के आर्थिक समुदाय। इसका मुख्यालय नाइजीरिया के अबुजा में है। 1975 में इसकी स्थापना हुई थी। उद्देश्य है पश्चिम अफ्रीकी देशों के बीच आर्थिक एकीकरण, सहयोग और विकास को बढ़ावा देना। आखिरी क्वेश्चन करते हैं इस वीडियो का, किस राज्य ने यातायात व्यवस्था में सुधार और सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के लिए सड़क सुरक्षा बल नामक पहल की शुरुआत की है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी, पंजाब राज्य की सरकार ने सड़क सुरक्षा बल नामक पहल की शुरुआत करी है। पंजाब की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। मुख्यमंत्री हैं भगवंत मान। और राज्यपाल की बात करें फ्रेंड्स, इन्होंने रिज़ाइन दे दिया है। जैसे ही नया राज्यपाल अपडेट होगा वीडियो आपके लिए मैं लेकर आ जाऊंगा मुख्यमंत्री राज्यपाल की। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था आज की वीडियो। आई होप आपको सभी के सभी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट लगे होंगे। और फ्रेंड्स मेरी कोशिश यही थी कि बेस्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए मैं अपनी वीडियो में रख सकूँ। छोटी सी वीडियो थी लेकिन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थी और आपके लिए काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो थी ये। ठीक है, तो लास्ट में मैंने आपको बताया था कि मैं आपको eBooks के बारे में बताऊंगा और वेबसाइट और एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट आ गया जिसका आंसर आप सभी ने कमेंट बॉक्स में लगाना है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन है, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है?
चार ऑप्शन है। दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी है फ्रेंड्स, आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। और इसी के साथ बताना चाहता हूँ कि exam में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं करंट अफेयर्स के, तो उसके ना डेली मॉक टेस्ट लगाने के लिए आप मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए। मेरा Ravi Study IQ GK नाम से है, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, गूगल प्ले स्टोर पर, ठीक है। यहाँ पे आपको ना जीके का, करंट अफेयर्स का आप क्विज लगा सकते हो। और साथ में ही कोई भी अगर आपको क्विक रिविजन वाली वीडियो चाहिए, पच्चीस हज़ार क्वेश्चन वाली जीके की जो वीडियो है वो भी आप मोबाइल एप्लीकेशन से जाके आप उसको देख सकते हो। और इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ आपके Ravi Sir की जो eBOOK की वेबसाइट है, सबसे इंपॉर्टेंट बात eBOOK की वेबसाइट जो कि है W W W dot Ravi books P D F dot com. Google पे जाके फ्रेंड्स इस वेबसाइट को आप सर्च करिए, ठीक है। यहाँ पे आपको आपके Ravi Sir की यानी कि जो मेरी करंट अफेयर्स की eBOOK है, Polity की, Geography की, History की, जीके की, ऑल सब्जेक्ट की जो eBOOK है वो आपको मिल जाती है यहाँ पर, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे Instagram पे मैसेज करिए ताकि मैं आपकी वो क्वेरी को या आपके डाउट जो है उसको सॉल्व कर सकूँ। तो Instagram है Ravi Study IQ GK, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.